सद्‌गुरु, हम यहाँ दावोस में हैं, इस खूबसूरत, शानदार और सुंदर दावोस झील के किनारे। पर मेरे विचार इस समय देश के आध्यात्मिक स्वास्थ्य की ओर जा रहे हैं। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि भारत के एक प्रमुख आध्यात्मिक गुरु होने के नाते इस समय हमारे देश के संपूर्ण आध्यात्मिक स्वास्थ्य के बारे में आपकी क्या राय है?
आध्यात्मिक स्वास्थ्य। देखिए, इस देश की ताकत, इस देश की विशेषता हमेशा ये रही है, ये जिज्ञासुओं की धरती रही है। मगर आज, सिर्फ आज नहीं, पिछले कुछ सौ या तीन चार सौ सालों से धीरे धीरे दिशा बदलने लगी है, क्योंकि मजबूत धार्मिक प्रदर्शनों के कारण हर कोई किसी न किसी धर्म से नाता जोड़ने की कोशिश कर रहा है। यह ऐसा देश है जहां एक समय कोई व्यक्ति किसी धर्म को नहीं मानता था। हर कोई जिज्ञासु था। एक ही घर में तमाम पद्धतियां होती थी, अलग अलग भगवान एक ही घर में होते थे, जीवन में अलग अलग समय पर वो भगवान बदल लेते थे। हर चीज की इजाजत थी, क्योंकि लोग खोज में थे, वो जिज्ञासु थे, धार्मिक नहीं। धीरे धीरे धर्म हावी हो रहा है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये हर कहीं हो रहा है। आध्यात्मिक प्रक्रिया भी पहले से अधिक सक्रिय है। आज हम दुनिया भर में एक अरब लोगों तक पहुंचे हैं, सिर्फ मैं और भी बहुत से लोग ऐसी चीजें कर रहे हैं। एक अरब लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं, कम से कम तीन वीडियो एक अरब लोगों ने देखे हैं।
सद्‌गुरु, मैंने आपसे ये सवाल उन छात्र आंदोलनों के संदर्भ में पूछा जो हम देख रहे हैं, और मैं उस रुख पर बहुत हैरान था जो आपने नागरिकता संशोधन कानून पर अपनाया है, जहां आपने कहा कि बहुत से विरोध प्रदर्शन गुमराह हैं। आपको ऐसा क्यों लगता है सद्‌गुरु?
मैं नहीं कह रहा हूं कि क्या आपने नागरिकता कानून पढ़ा है?
मैंने पढ़ा है।
आपने पढ़ा है, बताइए वो किसके खिलाफ है?
हाँ। वो
क्या वो किसी के खिलाफ है?
वो भारत के विचार के खिलाफ है जो कहता है कि हम सभी धर्मों को बराबर मानते हैं, और अगर हम अत्याचार की बात करते हैं तो आदर्श रूप में हमें अत्याचार को उसके शिकार व्यक्ति के धर्म से परे देखना चाहिए।
नहीं नहीं,
क्या आप इससे सहमत नहीं हैं?
देखिए, हम अल्पसंख्यक अत्याचार की बात कर रहे हैं, धार्मिक अत्याचार की नहीं।
सही है।
बगल के देश में, हमारे देश में नहीं। इसका भारत के संविधान से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वो भारतीयों पर लागू होता है। इसका संबंध उन लोगों से है जो बंटवारे के समय वहीं पर रह गए। वो ये सोचकर रुक गए कि वो वहां भी अच्छा जीवन जी लेंगे। किसी ने असल में नहीं समझा कि ये दो देश इतने अलग हो जाएंगे। किसी ने नहीं समझा कि ये लकीर क्या है। तो जो लोग वहां फंस गए और उन्हें सताया गया, उनके लिए जो 10-15 साल से यहां हैं और उनके पास कुछ नहीं है, उनके पास पहचान नहीं है, आप सिर्फ उन्हें एक पहचान देने की कोशिश कर रहे हैं, आप नए लोगों का स्वागत नहीं कर रहे।
आपने कहा
नहीं नहीं नहीं, मैं चाहता हूँ कि आप समझें। आपने ये एक्ट पढ़ा है, बताइए क्या ये किसी भारतीय नागरिक के खिलाफ है?
हाँ। नहीं, लेकिन मुद्दा यह है कि आपने आस्था की बात की।
उस नहीं को ठीक से कहिए।
हाँ, मैं समझाता हूँ। क्या ये अल्पसंख्यकों पर हुए अत्याचार के बारे में नहीं होना चाहिए, धर्म चाहे कोई भी हो? ऐसा क्यों है कि अगर आप हिंदू हैं, सिख हैं, ईसाई हैं और उत्पीड़ित हैं तो आपका भारत में स्वागत है, लेकिन अगर आप मुसलमान हैं तो नहीं, और खासकर आपके जैसे आध्यात्मिक गुरु से।
नहीं नहीं नहीं, प्लीज नहीं नहीं, देखिए ये नहीं नहीं, आप बिल्कुल गलत तरीके से इसे देख रहे हैं। आप अभी कैमरे पर विवाद चाहते हैं, मुझे यही लगता है, ठीक है? प्लीज ऐसा नहीं कीजिए, क्योंकि ये देश के बारे में है।
हाँ,
अभी ये अल्पसंख्यक अत्याचार है, मतलब धार्मिक अल्पसंख्यक, क्योंकि वो वो धार्मिक देश है, वो धर्मनिरपेक्ष देश नहीं है, वो धर्म वाले देश हैं, और उन सभी पर एक स्तर पर अत्याचार हुआ है। तो वो सभी जो पीड़ित हैं, वन टाइम, ये एक बार की छूट है, ठीक है? क्योंकि वो पहले ही यहाँ हैं। 2014 के बाद आप नहीं आ सकते, वो पहले ही यहाँ हैं। अब आप कह रहे हैं हर कोई क्यों नहीं आ सकता?
जो लोग पीड़ित हैं।
नहीं नहीं, क्या देश में जनसंख्या कम है? क्या हमारे देश में जनसंख्या की कमी है? हमें किसी की जरूरत नहीं है। हिंदू, सिख, ईसाई, हमें किसी की जरूरत नहीं है, मगर वो पहले से हमारे यहाँ है, बिना पहचान के। ये सिर्फ इसी बारे में है। तो अगर आप इसे मुद्दा बनाना चाहते हैं क्योंकि आप विवाद चाहते हैं, तो आप उसे बना सकते हैं। मगर मैं बस ईमानदारी से कह रहा हूं, जहां तक मुझे लगता है इससे कोई भारतीय नागरिक प्रभावित नहीं होगा। मगर मैं देखता हूं टेलीविजन कैमरों पर ये बेचारी मुस्लिम महिला, बीस एक साल की एक युवा महिला, एक बच्चे के साथ, कोई टीवी एंकर माइक्रोफोन दिखाकर पूछता है ये क्या है? वो कहती है हम सब भारतवासी हैं, सिर्फ मुसलमान होने के कारण हमारी नागरिकता क्यों ली जा रही है? मगर एंकर कोई कोशिश नहीं करता कि उसे सही करे और कहे ये सच नहीं है, आपकी नागरिकता नहीं जाएगी। वो ऐसा नहीं कहता, बस विवाद के मजे लेता है। आप लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्या ये सच है? उस युवा मुस्लिम महिला की नागरिकता चली जाएगी?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
फिर हम ऐसा क्यों कर रहे हैं?
मगर डर का आप क्या करेंगे? डर की भावना दिख रही है। आप देख रहे हैं कि शाहीन बाग में क्या हो रहा है।
देखिए, ये ये विफलता, इसकी वजह वो चीजें हैं जो बताई जा रही हैं। सरकार निश्चित रूप से इस बात को स्पष्ट रूप से समझाने में विफल रही है, ठीक है? जो किसी और के लिए है, आपसे कुछ लेना देना नहीं है। आप ये सोचकर विरोध कर रहे हैं कि ये आपके खिलाफ है, मगर किसी ने इसे इसी तरह समझाया है, ठीक है? और अब आप भी वही कहने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा मत कहिए, ये हिंदू मुसलमान की बात नहीं है, ये देश की बात है। ये बिल्कुल भी हिंदू मुस्लिम की बात नहीं है, क्योंकि इसका देश के हिंदुओं से या देश के मुसलमानों से संबंध नहीं है। ये उन लोगों की बात है जो इस देश में आ चुके हैं दूसरे देश से बिना किसी पहचान के। आप बस उन्हें वन टाइम पहचान देने की कोशिश कर रहे हैं।
आपने कहा कि कैसे सरकार अपने संवाद में विफल रही। आपके ख्याल से कहाँ गलती हुई? इस मामले को कैसे संभाला जाना चाहिए था?
शायद इतना मामूली मुद्दा उन्होंने कभी नहीं सोचा कि इसे इस तरह संगठित किया जाएगा। ये निश्चित रूप से भूल है, इसमें कोई सवाल नहीं है। दुर्भाग्यवश ये विफलता है। अभी यहाँ भारतीय राज्य हैं, कर्नाटक है और मध्य प्रदेश है, जिन्हें निवेश वगैरह की जरूरत है। मुझे बताइए, अभी अगर आप चाहते हैं कि भारत की अर्थव्यवस्था का जबरदस्त विकास हो तो सबसे महत्वपूर्ण चीज है बाहरी निवेश। हम दो ट्रिलियन डॉलर का निवेश चाहते हैं।
हम्म।
कौन ऐसी जगह अपना पैसा लगाएगा जहां सड़क पर बसें जलाई जा रही हैं? आप सभी ने दुर्भाग्य से इसके मजे लिए। प्लीज ऐसा मत कीजिए। सड़क पर बसें जल रही हैं। पहले तो सभी बसें सरकार की नहीं हैं, बसें हमारी हैं। आप उसे क्यों जला रहे हैं? वो हमारा पैसा है। और कौन आकर हमारे देश में निवेश करेगा जब बसें जल रही हैं? आप लोगों से साफ साफ क्यों नहीं कहते ये आपके लिए नहीं है, ये किसी और के लिए है?
तो आपके ख्याल से ये छात्र क्यों विरोध कर रहे हैं? पहला है, आपने मुसलमानों के विरोध प्रदर्शन के बारे में कहा, बहुत से युवा छात्र हैं, आईआईटी, आईआईएम, हर तरह के कॉलेज, यूनिवर्सिटीज से।
शुरू में ऐसा हुआ, मुझे नहीं लगता कि वो अब भी विरोध कर रहे हैं, क्योंकि मेरे ख्याल से वो सब समझ गए हैं। कुछ फीस बढ़ाने का विरोध कर रहे हैं, कुछ पुलिस की बर्बरता के खिलाफ विरोध कर रहे हैं, जो भी है वो अलग मुद्दे हैं। मैं उस सब में नहीं जाना चाहता। ये कानून व्यवस्था के मुद्दे हैं, उसे राष्ट्रीय मुद्दा मत बनाइए, वो नहीं है। लोकल मुद्दे लोकल सब इंस्पेक्टरों और डीसीपी को संभालने चाहिए। हर चीज को आप राष्ट्रीय संकट बना देना चाहते हैं, वो नहीं है। मगर लोग दुखी हैं, कुछ लोग असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। प्लीज उन्हें भरोसा दिलाइए, आपकी नागरिकता को कोई संकट नहीं है। ये बहुत बहुत जरूरी है। भारतीय नागरिक, जो भी आपका जो भी धर्म है, या मेरी तरह कोई धर्म नहीं है, हम सब सुरक्षित हैं, क्योंकि ये CAA हमारे बारे में नहीं है, ये कुछ लोगों के बारे में है जो बाहर से आए हैं और किसी मानवीय पहचान के बिना हमारे देश में रह रहे हैं।
इसे ठीक करने का क्या तरीका है, क्या रास्ता है?
प्लीज आप सभी मीडिया को बोलना चाहिए। मैं पूछता हूं, ये एंकर उसके चेहरे पर माइक्रोफोन क्यों घुसा रहा है? और जब वो डरती है, रोती है, देखिए ये सच्चा है, उसका डर सच्चा है। वो युवा मुस्लिम महिला सच में इस डर से रो रही है कि मेरी नागरिकता ले ली जाएगी, ऐसा एक कानून है। आप क्यों नहीं कह सकते कि यह सच नहीं है? आप ये नहीं कहेंगे क्योंकि आप चाहते हैं कि नाटक चलता रहे। क्यों?
क्या आप कहेंगे कि अधिक संवाद की जरूरत भी है?
बिल्कुल।
शाहीन बाग में प्रदर्शनकारी बैठे हैं, सरकार और सत्ताधारी दल के सदस्यों को जाकर उनसे बात करनी चाहिए और उनकी चिंताओं को शांत करना चाहिए।
निश्चित रूप से जो करना जरूरी है वो किया जाना चाहिए कि भारत के नागरिकों को बताया जाए कि चाहे आप जो भी हों, सबसे पहले तो मेरी क्या आस्था है इससे सरकार को कोई मतलब नहीं है। देखिए, जब किसी विचार को समझाने की बात आती है, जब निहित स्वार्थों द्वारा गलत चीज बताई जाती है, जिसने भी ऐसा किया, मैं विस्तार में नहीं जाना चाहता, क्या यह हर नागरिक, खासकर मीडिया की जिम्मेदारी नहीं है कि यह सच नहीं है? क्या किसी मीडिया ने सामने आकर साफ साफ कहा यह सच नहीं है, इसे लेकर उत्तेजित ना हो? नहीं।
क्या क्या आपको लगता है कि काफी डर इसलिए भी पैदा हुआ क्योंकि वरिष्ठ मंत्रियों ने शुरू में nrc और CAA को आपस में जोड़ा?
संभव है,
इसलिए काफी कुछ जरूरी नहीं है कि मीडिया का पैदा किया हो। संसद में अलग-अलग टिप्पणियां थीं, बयान थे।
ये सच है। मैं मानता हूँ, मैं ये मानता हूँ, मैं ये मानता हूँ। कुछ लोगों ने शेखी मारते हुए कहा, हम इससे तुम्हें कैसे हिट करने वाले हैं, क्योंकि उन्हें भी पता नहीं था कि ये नीति क्या है, ये कानून क्या है। तो कुछ लोगों ने शेखी मारी, कुछ लोगों ने इसका दुरुपयोग किया, ये सब हुआ है। लेकिन समझिए, एक देश के रूप में अब भी हमारे 40 करोड़ लोग हैं जिन्हें भरपेट खाना नहीं मिला है।
हाँ,
उनके लिए हमारी क्या जिम्मेदारी है? हमें विकास के लिए निवेश चाहिए। आपको कहीं से कोई निवेश नहीं मिलेगा जब आप उन्हें सड़क पर जलती बसों की तस्वीर दिखाएँगे। मैं ऐसी जगह अपना पैसा नहीं लगाना चाहता जहाँ चीजें जलती हैं। कौन ऐसा करना चाहता है?
आप यहाँ दावोस में हैं, आपने भारत के बारे में क्या बातें सुनी? ये बसें जलाना, सामाजिक अशांति, क्या ऐसा है? क्योंकि हमने कमलनाथ से बात की।
हर कोई हर कोई भारत की संभावनाओं को लेकर उत्साहित है। साथ ही ये सवाल बार बार मेरे सामने आया है, नागरिक अशांति क्यों है?
लोग आपसे पूछ रहे हैं, वे आपसे क्या पूछ रहे हैं सद्‌गुरु?
हाँ हाँ, वही चीज, क्या चीजें नियंत्रण में हैं? क्या नरेंद्र मोदी सरकार का उस पर नियंत्रण है जो देश में हो रहा है? मैंने कहा बिल्कुल है, क्योंकि ये युवा हैं, इसीलिए वो उनके साथ कठोरता से पेश नहीं आना चाहते। चीजें हो रही हैं, जो भी, मैं मैं सरकार का प्रवक्ता नहीं हूँ, मगर मैं निश्चित रूप से देश के लिए बोल रहा हूँ। मैं कहता हूँ, अगर हम किसी चीज पर असहमत हैं तो बहस करने की जगहें हैं।
हम्म।
ऐसा करने के लिए एक संसद है। अगर संसद काफी नहीं है तो हम बहस आयोजित कर सकते हैं। मीडिया प्लेटफॉर्म हमेशा बहस का इंतजार करते रहते हैं।
Debates are possible.
बहस संभव है। क्यों बसों को जलाकर ऐसा नजारा पेश करना जो पूरी तरह देश की नकारात्मक छवि बनाती हो?
क्या आपको लगता है कि ये ऐसे समय में मौका गंवाना है जब 40 करोड़ लोगों के पास खाने के लिए भोजन भी नहीं है? बांटने वाले मुद्दों पर यह पूरा फोकस, क्या ये एक तरह से मौका गंवाना है?
नहीं, इसे देखने का एक तरीका यह है, देखिए, देश में विवादास्पद मुद्दे हैं।
जी।
अगर आपके पास उनसे निपटने का साहस नहीं है तो आप अर्थव्यवस्था का विकास नहीं कर सकते। तो तत्काल उन्हें किनारे रखते हुए अर्थव्यवस्था पर ध्यान केंद्रित करना किसी भी सरकार के लिए समझदारी की बात है, मगर लोगों को भी समझना और शामिल होना चाहिए। हमें समझना चाहिए, अभी भारत का एकमात्र फोकस होना चाहिए। इससे फर्क नहीं पड़ता कि सरकार में कौन है, जिसे भी लोग चुनेंगे वो सरकार में होगा। लोग सोचते हैं मैं मैं एक दल का समर्थक हूं। सोशल मीडिया पर हर जगह ये चल रहा है। नहीं, मैं तमिलनाडु में ए आई ए डी एम के के साथ काम कर रहा हूं। मैं चंद्रबाबू नायडू के साथ काफी करीब से काम कर रहा था। मैं तेलंगाना में सरकारों के साथ बहुत करीब से काम कर रहा हूं। मैं केरल में कम्युनिस्ट सरकार के साथ काम कर रहा हूं। मैं लोकतंत्र का सम्मान करता हूं।
अगर लोग चुनते हैं, जिसे भी चुनते हैं, मैं उनके साथ काम करने को तैयार हूँ।
आपने
आप किसी को चुनते हैं, आठ महीने में आप कहते हैं मैं बदलना चाहता हूँ, ये क्या है?
आपने ये बातें कही तो मैं मौजूदा सरकार पर आपकी राय जानने के लिए बहुत उत्सुक हूँ, क्योंकि जब आपने वो टिप्पणियाँ की तो काफी लोग सामने आए और आपने देखा होगा सद्‌गुरु, उन्होंने कहा कि आप मोदी के प्रशंसक हैं, मोदी भक्त हैं, वो आध्यात्मिक गुरु हैं, मगर देखिए उन्होंने क्या रुख अपनाया है।
देखिए देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ। अब मैं आपसे ये सवाल फिर पूछता हूँ, क्या ये सच है कि ये CAA CAA किसी विशेष समुदाय के खिलाफ है? क्या ऐसा है?
ये एक समुदाय के लोगों को भारत में नागरिकता पाने से रोकता है अगर वे अपने ही देश में सताए हुए हों।
अरे, ये सच नहीं है। भारत में कोई भी नागरिकता पा सकता है। बस ये है, जो लोग पहले से यहाँ हैं, पूरी तरह कुछ लोग आ रहे हैं, बाकी सामान्य प्रक्रिया से आ सकते हैं।
मगर सर, मैं मैं एक सिख परिवार से आया हूँ। हमारे गुरुद्वारों में आप आकर लंगर खा सकते हैं, आप चाहे कोई भी हों। हम नहीं देखते कि आप हिंदू, मुसलमान, सिख या ईसाई हैं।
राहुल, व्यावहारिक चीजों की बात करते हैं।
जी।
सिर्फ बहत्तर साल पहले हमारा बंटवारा हुआ है।
हम्म।
हम्म? किस आधार पर? दुर्भाग्य से धार्मिक आधार पर। ऐसा नहीं होना चाहिए था। हमने जिस भी वजह से ऐसा किया, उस समय हमारी वही समझ थी। अब जो लोग वहीं रह गए थे, जिन्होंने जिन्होंने सोचा कि वो उस पार ठीक रहेंगे, पर अब वो ठीक नहीं है। ठीक नहीं है मतलब जैसा कि मैंने अपने वीडियो में बताया, शादी कानूनी नहीं थी। 2017 तक हिंदू शादी कानूनी नहीं थी। अब जो लोग इसके बारे में बात करते हैं, अरे 2017 तक उन्होंने सुधार लिया, 1948 से 2017 तक क्या करें? आपकी शादी कानूनी नहीं है। आप जानते हैं इसका क्या मतलब है?
नहीं, लेकिन अहमदिया और हजारा लोगों पर आपका क्या तर्क है? अपने देशों में उत्पीड़ित अल्पसंख्यक, मगर फिर भी उत्पीड़ित, अपनी आस्था और विश्वास के कारण।
देखिए, क्या आपके देश में जनसंख्या काफी है?
बिल्कुल।
काफी से अधिक या बहुत ज्यादा?
हाँ। हाँ।
आपके पास काफी ज्यादा आबादी है।
हाँ, काफी है।
तो क्या आप पाकिस्तान की 50 प्रतिशत आबादी देश में वापस चाहते हैं क्योंकि उनकी आर्थिक हालत ठीक नहीं है?
एक छोटे अल्पसंख्यक।
नहीं नहीं, क्योंकि आर्थिक अल्पसंख्यक भी आएँगे।
ठीक है।
हम स्वागत नहीं कर सकते, हम समर्थ नहीं हैं। हम किसी को लाने का जोखिम नहीं उठा सकते, चाहे वो हिंदू हों। आप उन्हें नहीं ला सकते। हम सिर्फ उनकी बात कर रहे हैं। ये कानून उनकी बात कर रहा है जो पहले से आ चुके हैं। आप क्या करना चाहते हैं? आप उन्हें कहाँ फेंकेंगे? आप वो उन्हें वापस नहीं लेंगे? नहीं, ये लोग वापस जा सकते हैं, उनके पास वहां कुछ भी नहीं बचा है। आप उनके साथ क्या करेंगे? ये किस तरह का तर्क है?
आपने पहले ही बहुत बड़ी जनसंख्या की बात की, क्या इसका मतलब है कि आप मजबूती से जनसंख्या नियंत्रण कानून का समर्थन करेंगे? क्या ये कुछ
सौ प्रतिशत। पिछले 25 सालों से मैं अकेला इस बारे में बोल रहा हूं और हर धर्म के लोग जानते हैं, हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, हर कोई मुझसे नफरत करता है क्योंकि मैं कहता हूं पहले अपनी जनसंख्या पर काबू करो, क्योंकि हमारे पास जितनी जमीन है उसके लिए हमारी आबादी बहुत ज्यादा है।
क्या आपको लगता है कि हम दो हमारे दो की सीमा होनी चाहिए?
देखिए, आप एक लोकतांत्रिक देश में आप जबरदस्ती नियंत्रण नहीं कर सकते, मगर आर्थिक सहायता से आप नियंत्रण कर सकते हैं। आप सोच समझकर निर्णय लेने वाले लोगों को प्रोत्साहित कर सकते हैं, इंसेंटिव देना चाहिए, वरना वो प्रकृति आपका हिसाब करेगी। देखिए, अगर आप होशो आवास में ये नहीं करेंगे तो प्रकृति बहुत क्रूर तरीके से इसे करेगी।
तो आपने मेरे उस सवाल को टाल दिया कि आप उन आलोचकों को क्या कहेंगे जो आपको मोदी भक्त कहते हैं।
देखिए देखिए, आप एक पत्रकार हैं, आपका नाम चर्चित है, ठीक है, आपका चेहरा चर्चित है, आपका नाम चर्चित है। बहुत सारे ऐसे हैं जो गुमनाम पत्रकार हैं, वो जो चाहे कह सकते हैं। देखिए, अगर मैं कुछ कहता हूं, अगर उसमें कोई कमी है जो मैंने कहा, तो प्लीज वो मुझे बताइए। आप मेरी माँ, बीवी के बारे में बोलते हैं, आप सिर्फ अनपढ़ नहीं, असभ्य भी हैं। मैं बस यही देख सकता हूं।
इस इंटरव्यू के अंत में
नहीं, मैं पूछता हूं कि किस तरह के लोग आपके घर की स्त्रियों पर वार करेंगे,
ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये सही नहीं है।
क्योंकि आप असभ्य हैं, बस यही है। उसमें कहने के लिए क्या है?
वे आपके रुख पर अपनी राय रख सकते हैं, मगर किसी के परिवार पर हमला करना बिल्कुल ठीक नहीं है।
यही हो रहा है। क्या किसी ने बताया बताया कि मैंने जो कहा उसमें क्या गलत है? क्या किसी ने ऐसा किया? क्या आप ऐसा करेंगे? नहीं, क्योंकि कुछ गलत नहीं है, बस आपको यह पसंद नहीं है। आप मुझे पसंद नहीं करते, ये आपकी समस्या है। मैं क्या कर सकता हूं? आप अपने गुस्से में डूबे हुए हैं, मैं नहीं, मैं ठीक हूं। आप जो चाहे कह सकते हैं। मैं ऐसी स्थिति में हूं जहां किसी की राय मुझ पर असर नहीं करती, और मैं कभी किसी राजनीतिक विचारधारा या दल से नहीं जाना गया। मुझे बस ये है, अगर लोग किसी को चुनते हैं तो मैं उन्हें पांच साल तक सहयोग दूंगा। उसके बाद अगर वो किसी और को चुनते हैं तो अगले पांच साल में उन्हें सहयोग दूंगा, क्योंकि मैं लोकतंत्र की कद्र करता हूं। अगर आपको लगता है कि लोकतंत्र कुछ नहीं है, आपकी राय सब कुछ है, तो माफ कीजिए, मैं आपके साथ नहीं हूं।
सद्‌गुरु, अब जब हम इस इंटरव्यू के अंत में आते हैं, जो जो यहाँ दावोस झील के किनारे इन सुंदर वादियों में हो रहा है, मैं चाहता हूँ कि जो लोग इसे देख रहे हैं, आप उन्हें थोड़ा बहुत उन जागरूकता सत्रों के बारे में बताएँ जो आप यहाँ इन बहुत बहुत तनावपूर्ण समयों में कर रहे हैं। आपकी क्या
ये तनावपूर्ण समय नहीं है।
हर किसी के लिए अलग-अलग रूपों में?
नहीं नहीं, समय तनावपूर्ण नहीं है। लोग तनावपूर्ण हो सकते हैं अगर वो होना चाहें। मैं तनाव में नहीं हूं।
ठीक है, तो युवाओं के लिए आपका क्या संदेश है कि वे कैसे अपना मानसिक संतुलन बरकरार रखें और आसपास दिख रही चीजों से प्रभावित ना हों?
देखिए, हमें यह समझना होगा, अगर आप एक अच्छा समाज, एक अच्छा देश और एक अच्छी दुनिया बनाना चाहते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण है कि आप अच्छे इंसान बनाएँ। अगर आप अच्छे इंसान बनाने के लिए मेहनत नहीं करेंगे और फिर सोचेंगे कि वो शानदार दुनिया बनाएँगे, जो लोग हर छोटी बात के लिए आपकी माँ और बीवी की बात करेंगे, इन लोगों के साथ आप एक अच्छी दुनिया कैसे बनाएँगे? और सौभाग्य से वो अल्पसंख्यक हैं, ठीक है? अगर वो बहुसंख्यक हो जाएँ तो आपको ये दुनिया छोड़नी पड़ेगी। सौभाग्य से वो अल्पसंख्यक हैं। यहाँ मैं कहता हूँ, एक आर्थिक मंच पर, एक व्यावसायिक जगह पर वो आधा दिन एक रिट्रीट के लिए दे रहे हैं, ठीक है? ऐसा इसलिए क्योंकि वो समझते हैं कि अच्छे इंसान बनाए बिना अच्छी दुनिया नहीं बन सकती। एक अच्छा इंसान एक अच्छी दुनिया है।
आपने हमेशा की तरह दिल से बोला है। आगे का फैसला हम दर्शकों पर छोड़ते हैं। सद्‌गुरु हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
धन्यवाद।